जहां मेरी नजर जाए वहां तेरी स्तूती हो जहां मेरी नजर जाए वहां तेरी स्तूती हो सारे दुनिया का रखवाला तू है ये शू तू ही तू हूँ तेरी स्थूती मैं करूँ आरादना करूं दिल से दिल से पुशी और गम में साथ हो तेरा प्रारम और अंत में नाम हो तेरा खुशी और गम में साथ हो तेरा प्रारम और अंत में नाम हो तेरा मेरे जीवन का सहारा तू मेरे जीवन का सहारा तू ऐ प्राभू तू ही तू तेरी स्थूती मैं करूँ अराद ना करूँ दिल से तेरी स्थूती मैं करूँ अराद ना करूँ दिल से तेरी स्थूती मैं करूँ दिल से जो कि यिश्व श्व श्वर्षी जो अंदर में रह रहे है उसके पाराद बोचुका है उज 담 से उलके लहत चालो किया कि श्व मश्व मश्व के चोटे भाई का नाम प्रेo मश्व अब बड़े ला ही का नाम यूश्व मश्य अलयलूना। मैं आपको एक सच बात बताने के लिए आपको आपको ऐसा देखना चाहता है जैसा प्रपानिश्वर इश्यू को देखकर प्रसंद होता है वैसे ईश्यू जो है वो आपको अपने हम श्री अ चाहता है यह अप्र अरे को अपता हमेच्छ में रञगी है मैं तल्रास से प्रात्रा कर रहा हूं डो उस मेच में मुझे जाना है उस समीर तब है मुझे जाना है, कितना आनंग का समय होगा, जब मैं तेरी मेज में समलित होगा, तेरे साथ में समलित होगा, क्योंकि तेरी अक्मों तो पस्तिभी वहाँ पर होगी, तेरी महिमा वहाँ पर होगी, लोग होगे, तेरे बच्चे होगे, हरे कोई अधिकार नहीं आपने आप से बोलिये कि आज में बने जा रहा हूं अज में साथ मैं कोछ अग्वल काम होगा कोफिकी मैं तुब कि ऊंरा हूं अलेलुया, क्या आप बिरे साथ तो हैं, क्या आप सुना चाहते हैं, आज प्रवोआप से क्या बत्ते नाचाता हैं, मेरे प्रवुव जो सुनता है, वही सोर्ग जाएगा आलेलुया, भाई तुल कहती है, तुनिया फुकी जाएंगी, और सुनेगा गौन, जिसकी आत्मिक आँख खुली, तुनिया कान खुले होंगे, आलेलुया, मैं विश्वास करता हूँ, यहां से प्रतेग लोग स्वर्ग जाएंगे, यह प्रमाण है, इस बात करते हैं, आप स प्रिशाइंगे, प्रिशाइंगे अब्रिशाइंगे अब लुष्वर्टा को अधरी नहीं बेश्वर्ट सब्स्याइब, आफ़ंड है, और सुनिया को उपाओ स्वर्णिया, तू भी सुन, तू भी सुन, तू भी सुन, क्योंकि मेरी बच्चा के लहू, एक कारण, मैंने तेरे बंदियों को, बिना जलके, गड़े में से उभार लिया, सब ओने हालेलुया, हालेलुया, मेरी क्यों हम इस देश के पास हैं, प्रभु का आत्मा उससे प्यादा है, ऐगी पार हम लोग सब दजन से तरह इंक्या मनद ध्याने करें, मैं चाहता हूं, आज स्वरी की मन्ना गलेशिया जो है, प्रभु के सामने में, इसको अंभीतार करें, इसको पुष्णा करें, बजन सहीता, इंक्यावानद है, हम सब मिलकर देश साथ पढ़ेंगे, इससे पहलें, कि हम प्रभु के बच्छर को हम सुने, बजन सहीता की क्या मानद था, हम सब मिलकर पढ़ेंगे, ये परमेश्वरत, अपनी करुना के अनुसार, कुछ पर अनुगर कर, अपनी बड़ी द्रयात के अनुसार, मेरा प्रादों को मिठा दे, मुझे धरीबाती धोकर, मेरा अंधरमदूर कर, और मेरा पाप, चलाकर, म मुझे शुद्दिकर, मैं तो अपनी अप्रादों को जानता हूं, और मेरा पाप, निरंतर मेरी द्रिस्की में रता है, मैंने केवल तेरी विरुत पाप किया है, और जो तेरी द्रिस्की में बुरा है, वही किया है, ताकि तो बोलने में धर्मी, और न्याय करने में निश् देख मैं अधर्म के साथ उत्वन्द हुआ और आपके साथ अपनी माता की गर पे पड़ा देख तो हेड़े की सच्चाई से प्रसंद होता है और मेरे मन ही में ज्यान सिखाएगा सुफ़ा से मुझे शुद दिखाए तो मैं पवित्र हो जाओंगा मुझे धो और मैं हिंसे भी अधिक स्वेट बनगा मुझे हर्श और आनंग की बाते सुना जिसने जो हटिया तुम्हें तोड़ आनी है ते मगल हो जाएगे अपनामुक मेरे पापों की होसे फिर ली और मेरे सारे अधन के कावों को इठागा दी परमेश्वर मेरे अंदर शुद बहन उत्वा रकष़ और मेरे भीतव इस तिरआत्मा नहें से रिसुद पर नगर मुझे अपने सामने से निकाल अरह और अपने पुईकात्मा को फु मुझे फिर से दे और उधार आक्मा देकर मुझे संभाद तब मैं अपरादियों को तेरा मार्ट सिखाऊंगा और पापी तेरी और तरे में ए पर्मिश्वत ए मेरे उधार करता पर्मिश्वत मुझे हट्या के अपराद से चड़ा ले तब मैं तेरे धरंगा जज़ेकार करने पाऊंगा कि तो मेरे बली से प्रसंग नहीं होता नहीं तो मैं देता और बली से और प्रसंग नहीं वता तूटा मन परमेशन की योग बरिदान है एक परमेशन तो तूटे और पिसे वे मन को तुछ नहीं जानता प्रसंग होकर सीरों की फ़लाई कर यह उसरें के सहर बना को तूबना तब तो धर्म के बरिदानों से अठात सर्मंपश्यों के होंदाई से प्रसंग होगा तब लोग तेरी बेदी पर तैल शक्तन देए सबोरे आमेन और येशू और पता मुझे आज माफ कर मैं इस बचन की घोशना करके आज मैं शुद्ध हो गया हूँ मेरी भी ये प्राथना है जो गाउन ने किया आस्से में नया हो गया तुमने मुझे बदल दिया है तुमने मुझे बदल दिया है मेरी आत्मा बदल गई मेरा सौखाव बदल गया मेरा आश्रण बदल गया आज से मेरे अंदर में जो मेरी आत्मा है वो ये शू की आत्मा है वो ये शू की आत्मा है जो मुझे में आप से चलेगा, मुझे बदलेगा, मुझे बदलेगा, ईश्य के नाम से, आमें, आमें, आलेलुया, आजाए हम तरसे, जगरे लभी तो तक उसका नौबात आए, उसके त्यार विपद में, तू भी सुन, क्योंकि मेरी बाशक के लोगों के कारण, मैंने तेरे बन्दियों को बिना चल के गड़े में सिर्फ बबार लिया है, सब तो ले खालेलुया, अलेलुया, एक आप उस समय, जो प्रभु के साथ में बैठ कर, हम उसके रात रखना करें, मैं जो आप से बात करना चाहता हम तो ये समय है, वो है कीम्दी लभू, एक लभू की बाच ऑचा जो परणिश्वर जो है, हम इंसानों के साथ में, ईश्व मसी के लभू के साथ में बात रहता है, अलेलुया, एश्व का लहू कोई साबर लभू नहीं है, जो जीवन देता है, जो छुटारा देता है, जो जीवनों को बदल देता है, जो क्रीस्तों में बिलारी लेकर आता है जो लहू को कुBay retire का प्रतीख है वो लहू जो है जीवनों को एक नईध शादे देता है वो लहू की बात में आज आज आपके पास मिलेकर रहा हूं मेरी प्रियों, आज इस मेज में एक लहू का प्रतीक है एक रोटियर का देख का प्रतीक है जो येश्यू को लेकर आया है हालेलुया ये मेच कोई ठकी हुई चीज नहीं है येश्यू मस्थी कलवरी क्रूस पर कोई साधारन तरीके से नहीं मारा कई सालों की तबस्या कई सालों की इतिहास की वो शब्द जो परमेशन अपने नभी और भर्शुताओं के बार कह राता वो सारी बाते कलवरी क्रूस पर कुई हो गई हालेलुया वो येश्यू इसलिए मर गया कि प्रेम मस्थी बच्चा है हालेलुया वो इसलिए मर रखे आप सब बच जाएं आपका घराना बच जाएं आपको अधार मिल जाएं में प्रियों प्रभू खोश्टा करता है ये बाच्चा का लोहू जो तुमारे सामने रख़ा गया है कोई साधर लोह नहीं है हालेलुया वो परमेशन आपने लोहों से बात करता है कि ये जो लोहू जो जगरिया नवी की पुसर नौध है क्यारवे पद्वे कहता है कि मेरे बाच्चा का लोहू जो बंदियों को बढ़े में जिन निकालेगा जो मुर्दों को जीवन देगा जो मर रहे हैं उनको एक नई आशा देगा जो निराशां में जिन्दगी को जी रहे उनको बनदकर बाहरे निकालनेगा वो लओ की बात करता है इनसान के लहू में पशीफे में कोई ताकत नहीं कि किसी को जीवन देड़े नोग बिवोद्टियों वो फमेशन अपने बेटे के लहू की बात कर रहा है वो कहा है सुनो मेरी आवाज को सुनो मेरी आवाई को क्योंकि वो लहू को मैं भेजने जा रहा हूं वो बाच्चा में तुमारे साथ में भांधने जा रहा हूं जिससे एक नई खली से अपना करूंगा अबनुंयाँ so खली से ये तियार हो। वो दुन हमी ये तियार हो। स्वर्ग नीचे आता है रगो गयाता है येही बरजिना प्रावरूं करो सुर्वात है ये अभी तो पुरी पिच्छा बाकी है अलेलुया अभी तो हम देलर देख रहे हैं सौइग में अभी अस्वी फिल्म बाकी है मेरे प्यों पर हो कहता है बाचा के लगो को उस मेज में संविलित होने की तैयारी करो मेरे प्यों आजम बड़े तैयारी के साथ में आए तुझी बहुत अच्छा बागा जब मेरे सुना इस बात को कि हाँ तीन दिन पहले से इस मेज में संविलित होने के लिए लोगो पास प्रात्माओं में बैठते हैं लोग अपने आपको तैयार करते हैं सरीर को कस्ट देने से कुछ नहीं होता पर सरीर को कस्ट देकर आत्माओं को तैयार करना ये सबसे बड़ी बात है आपे दुर्या प्रभु आत्माओं देखता है अब आत्मा आज आप जीतर दिया आप है में आप निए प्रभु जो है वापके सांथ में नाम कर रहा है में आपको बना रहा है इसके बात को कहता है मेरी बाचचा का लोग जिटनों हाड़ी बखाः जाएगा वो तुम्हें सौदमझ करेगा तुम्ही आसा करेगा तुम्हें नया बनाएगा इसमें तो प्रभू कोशना करना सौ मेरी बात को मैं तुमको पहले से भरश्माई में बता देता हूँ मैं तुमको पहले से कह देता हूँ कि मेरी वाक्षा का लगू जो मेरा प्रिका देता है जिसमें कोई आप बित्रतर नहीं है जिसमें कोई दाग नहीं है जिसमें बोई पाप नहीं है वो बाच्छा अपना लहू तुभे जीवन दे सकता है मेरे प्रियों भही लहू आज मेरे प्रियों हम प्रों के पास में आए है उसी लहू को मेरे प्रियों परविश्व लणाने की बात करता है उसकी लहू को छिड़तने की बात करता है उसकी लहू को अपने साथ में लेकर चलने की बात करता है आज उस लहू को यहां से ज़रू लगा कर जाए और ये शूर आपने बेम के लिए आपको धने बात देता हूँ आज इस स्थान को छोड़ने से तहले मैं तेरे लहू को अपने पच्छड़क कर जाऊंगा अपने शरीप में लरा कर जाऊंगा क्योंकि मैं जाता हूँ तेरे लहू मुझे बचा कर रखेगा तेरे लहू कवर्श है मेरे लिए सुरुक्षा के स्थान है मेरे लिए मैं आपको बढ़ना है। में जाताूं लहू की बात नहीं होती। लहू की बात होती। बहुतसे चर्चँबंक। प्रचार करने के लिए लहू के अबारे बात्शीत नहीं होता। बढ़े दुख एस इस बातंता जिस invariant हें अ इस अभर को अपने प्ता के साथ में जोड़ करें प्रभू आज उलगता है रोता है जब हम लोओ को आज़र नहीं देटे लहू झीवन लेकर आता है लख। आपको फिर से प्रती दिन चुट नहीं कहा प्रती दिन अपने क्रूस इथा कर मेरे पीछे छे और क्रूस में जब हम उठाता है, उसकी क्रूस को जलते हैं, वो लहू हम में लगता है, वो हम तो बच्छाता है, वो मैंने अंदर में बढ़ता है, वो नया और नया बनाता है, तक हम इशुक इस स्वरूप में बनते जाएं। इसनला तब तो यह हुआ कि यदि लहू को हम नहीं पुकार रहे हैं, तो हम सिद्ध हो चुके हैं, हलो, क्या हम सिद्ध हो चुके हैं, मेरे प्यों को हम तो सिद्ध बराना चाहता है, सिद्ध करना चाहता है, इसलिप भुआ है, कि लहू की दुखाई देना, लहू के नाम को आज बहुत से लोग ऐसे हैं जो लहू को ना बोगार कर लोगी दोहाई ना देकर आज परिवार तूप रहा है तो हैं इसको मानते हैं जानते हैं पर उनके जीवनों में अई परिशनिया हैं संसार का आकर्षन यदि आज हमारे बच्चों को हमको बरवात कर रहा है उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि हमारे जीवनों में येशु का लगु नहीं लगाएंगे मिस्ट को याद करिए परमिश्ण ने कहा जिस चौकट पर, जिस इस्थान पर जिस घर पर लगु लगा होगा वहाँ पर मौत नहीं आएगी गरीबी नहीं आएगी आप आओ नहीं होगा भृत्यों नहीं होगी वहाँ पर रभु की सामद रभु की स्रक्षावा होगी परभु की आज बात लेकर जाएं लभु को चेड़ें अपने काम में हर चीजों पर लगाएं रभु आपकी स्रक्षा रहाएं अलेलुया आप सोच सकते हैं वहीश स्रुदूच जो खरीष्ड की आग्या से शयतान को लड़ने के लिए आते हैं या शयतान आपके घर में भो सकता है क्यों आपके बच्चेव की जीवान में भो सकता है या आपके आशिशों को भूचस जीन सकता है पैसा कमा रहे हैं पैसे में आशुष नहीं हैं बच्चे हैं पर बच्चे हमारे में गुलाम हो चुके हैं दुनिया के गुलाम हो चुके हैं हम मल रहें अंदर ये अंदर रो रहे हैं पर आशु नहीं निकलता रोते रोते आशु शूप चुके हैं आपको समझ नहीं याता कि इसके पास में जाएं लेकिन हम मर्सियों को मालूम है कि हमारे पास में एक वाक्षा है एक प्रतिक क्या है परमेश्र कहता है उस लोह को लगाओ कि उस लोह को जब तुम लगाओगे सुरक्षा तुमारे पास में आईगी परमेश्र मजबूर हो जाएगा कि आपकी सुरक्षा आपके परिमात को बच्छाएं, ले भी आप में खर्में फ्री डाउरादे. आपके परिमार के लिए किसमें कीमत चुखाई है, इस बात को जाएंगे. और इस साथ बाचा बन दी है प्रभू. आप में उसे प्रभू स्विकारा है, वो आपका प्रभू है, कोई और कैसे प्रभू बन सकता है आपके जीना. मेरे भी उखो, और मुझ एहता है कि हम उसकी बाचा को जो आपके लिए रहे हैं, इस बाचा में जब हम बनते हैं, तब कर्मेश्वार हमारे साथ काम करता है. आरे लूया, हमको ओचा और मुचा उठाएगा, हमको सुन्दर और सुन्दर बनाता ने चलेगा, हमको अपने उपस्तिती में बढ़ाएगा, मुसा कहता है प्रभू यदि तू नहीं जाएगा, तू ने भी नहीं जाएगा. मेरे प्रियों, आज प्रभु चाहता है, जिसके उपस्तिती में हमजी हैं, लेकिन उसके ले कुछ कर्मों को हमको उठाना है, कुछ खाम है जिसको हमको करना है, कुछ लक्ष है जिसको हमको पुरा करना है, जिससे फर्मेशन इस लहू के द्वारा हमको आश्यस नहीं, प्रिय मुझे इस बात के लिए, बोल राधा है, मेरे पी विए लए से पहरे पश्यताब आता है, आग लू यार, मेरे पीर आहिता आतमिक प्येर दे ये, यिदी जरहीं पश्यताब नहीं है, तो लहूच उठाना नहीं देखा ये जहीं बश्चताब आपके जीवन में नहीं है रभु कलिया आपके जीवन में काम नहीं करेगा बश्चताब बहुत सरूरी है मन फिराना बोह। जरोरी है बश्चता क्या है लू पतें बिल बिल कर रोना चिला-चिला चिना कर रोना और इसके बात बेव Nature के बास में आजाना और यहाना कि प्रभु ने पात किया मैंने यह किया मिनरे उसको ज्ट बोला उसको मारा, पीटा सब किया, उसके बाद में बाहर जाने के बाद फिर दूसरे को खाली दे रहें, चुबली कर रहें, उनके बारे में बुराइया कर रहें, क्या ये बश्चताब है? सश्या पश्यता तो也 है इजुआ ने किया है już से 유क्रावनाव जो आपने किया है उसने मानो ही नहीं बर उसको इस्उ के अराम से छोड़ो कशनकी तो में तों नहीं से उऋ यहुआ यह है सश्चा पश्यता नीति जिन्टित ένα उसका 22 दिध्याए उसके तेरवे बद को यह दियाँ पढ़ेंगे, लीदी पसे इती पुस्तर, उसका खाईस पढ़ेंगे, तो वहां पे लिखा हुआ है, जो अपने अपरादों को मान लेता, और उसको छोड़ लेता है, उस पर दियाँ की जाएगे, आलोया, मेरे प्यों, पश्चता बहुत ज ही और प्रभू को माशिस इूतर, और कमी हमारे साथ में वह काम नहीं करेंगे, प्रथि लिखार प्रटी दिन चलता, हैं प्रथि छर जालता, हैं तो यह आप समय उठते हैं, बाईव ले लज़ए, पड़ता है, साम्ने पश्चता आप परें, आपके मुंह से अखशक निक लुखता है ताकि हां प्रभु की उपस्दिती ने आगे बईये प्रभु आपके परस्थ में आए आपको नेया बना यह है पस्षटाप यह पश्टाप जो दिन पर दिन आप अपनी स्ब्सक्री को बलते हैं तूने यह इसा खाला क्यों बनाया अप्रभु बहुता है थाकर क हमको प्रवस से दूर ले जाते हैं हमारी सिंदगी बर्वाद हो जाएदी तो पश्यदाब करें सच्छा पश्यदाब यही है यह अपने गल्तियों को मान देना और चिपोड़ दें यह है पश्यदाब यह है वो काम जिसको हमको पारम करना है प्रभु के साथ प्रती दिन प्रती दिन प्रती दिन आपने प्रूस को ठाके हम पर चलाएं तब प्रभु हमारे साथ करेगा प्रभु हमारे साथ में प्रती दिन बढ़ेगा और प्रभु हमारे अंदर में उस काम को प्रारम करना चाहता है जिस काम को प्रभु जाता है कि हमीशन जैसा हम काम करें आलेलुया आलेलुया इसलिए मैं आप से कह रहा हूं कि लगु से पहले उस लोग में चुपने से पहले आप यदि सच्चा पश्यताप नहीं किये हैं आप आजाएए वापिस पुश्यताब के पास में आप पुश्यताब करना प्रारम करिए अपनी गंतियों के लिए बुराईयों के लिए सब बतों के लिए अपने खमंड के लिए आई के लिए सब के लिए आप पुश्यताब करें आप आजाए प्रभू के पास में प्रभू में तेरे लहू के पास में तेरे लहू को मैं अपने जीवन में अपने परिवार में चुरबना चाता हूँ याद रखिये शैतान के आँखों से आँखें मिला कर आप कह सकते हैं कि शैतान मेरे अंदर ये शुका लखु है उसने मुझे जीता है मैंने सब चाहब प्रस्चता किया है मेरा जीवन बदट गया है अब मैं वैसा जीवन लेए जीवन Nueva जो अक्डू मुझे जिराता था पर आप में वाची को जीवन दू Massachusetts जो मेरे येसु जीता है आललुया जब प्रभु बढ़ेगा तब आप पढ़ेंगे जब प्रभु आपके अंदर पर काम करेगा तब आपके अंदर में स्वागरती आएगी आललुया जब आमें जब जाने के बाद में मैं ये बातों को सीखा प्रभु को स्विकार करने के बाद जो प्रआगी इश्मसी रहता है एक इश्मसी जो रहता है वो पोलियो बरस्ट इश्मसी रहता है जो कि हमारे अंदर में रहता है जो सुकुरू साथ पकला साथ जिसको जो वास्तों में जीवन चाहिए तो जीमन क्या होता है पॉलियोड रॉप दीशे लेदे लिए पॉलियोड रॉप कहा से अगर जी इधर से आगर से हाललुया प्राथ्न से संगती से पॉलियोड उसको मिलेगा कई वोग रहते हैं तो इस्छी मसी बदाए रखना चाते हैं को मुझे में बोड़ रहा है तो मुझे में काम कर रहा है और उनके जीवच मेरी जैसा है जाता वो बोनते हो हो ठाहिक होता पत्रस ने कहा कि अंदा देखने लगे लगलाक चारने लगे हुआ कि नहीं हुआ मेरे पिर वो बारी हमारी है आप बोलना चालों कर इशू के रहां से आपका इशू मस्री की तरह सामर्थी है आप बोगता है आपके अंदर में रहने वाले इशू मस्री जंजीरों से जगड़ा हुआ आप ने रखा है या फिर आज़ाद रखा है आप बोगता है प्रभू मैं आपको आजात करता हूँ रूसभे रुटकर बैदाओं जैसा तू चाहता है मैं समय जीवन जीओं मैं अपना जीवन नहीं जीना चाहता हूँ प्रेम मसी तो मर गेर था इस सालों पहले अब जो जिनना है वो देश मसी है अल्यूया आप एकमना नहीं जो पारी है कि हम प्रभु वाज साह हूं हम प्रभु को काम करने दें को अध्य कई जो जाता हूं प्रभु जो एस भाफ को मुझे अंगे शिकला है जाता हुआ हम दोगों के बीच थाचार दिने के लिए अगी पिछले दिन में पुरी समय था प्रशार करें थे इस वर्ड को जब हम दोगों के बोला चाहिए जैपुर में तो जैपुर में 200 200 सिहाद़ियाद के लोग आगए उने की बुले प्रभु की आत्मा मेरे अंदर में जैसे बोलने का भी दो तरीका है एक बगरी जैसे बोलते हैं और इक बबर सेर जैसे बोलते हैं किसके जैसा बोलना है यह आप लोग चाहिए आलेलुया आप तो सीखेंगे थोड़ी देल जैसे थेंक्यू आप तो सीखेंगे आलेलुया बोलें प्रभु का आत्मा मेरे अंदर में है यह वक्री वाला है यह वक्री वाला है यह वक्री वाला है मेरे अंदर में यह बेपी क मेरे अंदर में प्रभू का आत्मा है सैटान को लिए तेरे से ज़़ा वस्त मेरी है मेरे प्रभू का आत्मा मेरे अंदर में है अलेलुया अलेलुया जब फोने है प्रभू का आत्मा नहीं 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 अइसे नहीं मेरे और कम और क्सेतान हम से जाना भतर नात美味 है पाते इस बात को, आपकी तहारब वबर से जैसे हमारा राजा लॉयन अब सूड़ा है, अरे राजा के हम बेटे आप बेटिया है, हमारे नहीं राजा मुँँगों, वो कुछ ही पहले गार तो, तो ठापका नारे के जाके कर दो सो, राजा के आवास ताम का निवानी दो दी ह आवेलुया, आपको पता है, मैं आप से कहा रहा हूँ इस बात को, हमारा प्रभु जो हमारा पेका जो है, स्वर्ग और प्रत्वी का मालिक है, उसके हम बेटे और बेटिया हम राज कुमार और राज कुमारी है, हमारी दापर कैसी हो नसी को, चल इस सवागी दन्ना के आप से, हालेलुया, जिन दिनी मुझी आवाद शक पड़ जाए, हम दुआ करेंगे, यहां पर लैंडर वाला बनेगा, हाले, प्रभु इस घर को नया बनाएगा अपने घर को, तो यहां पर प्रभु की मही महोंगे, और सन्य स्कूल उपर चलेगे, हालेलुया, चलिए हम तो लोग जोड़ करेंगे, बोलेंगे, जि की मेरे अंदर प्रभु का आत्मा है, हालेलुया, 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 आपको जो में आपको जो किया है आपको कर्ज की परशानी है आप एक कर्ज मैं तुझे आपके देखा हूं कि मेरे अंदर से चली आप क्योंकि मेरे अंदर यशु की आतमा है मित दो जब कुझतना जा Save अफ्ट करें अजह आपहले। जुटुटुटुटुटुट। आज प्री होता जाएं यहां से, आज यहां से बंदरों से चपर करना चाहें, आज बड़ा होता जाएं यहां से. आज बंदरों से, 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 आज बंदरों स मेरे यू मसीव अंगा इस मेरे इसु मेरे मेरे है एस सब कुछ दबबर रहं है मेरे इसु हमाद मेरे आपकोर हमाद मुसे बदर लेंक लिए यू के नाम में आमें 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 आलेलूया तो ने मेरें अदर रिस्टों की आत्मा है डिरी अदर रुद्फात्मा है वो मुझे बड़न्दिया है अब वो मुझे में पढ़ रहा है कर लेeting बार पट धर इस हूं हम आपसान है किल एक्टाँ मैंय छिए प्रभू पर पूरा विश्वास रखते हैं तक प्रभू अपने लहू से हमारे सामने काउपेट रखते हैं अलेलुया जो पुछ वापने आज यहां से जरूर लेकर जाएं मैं आपको बखाना चालता है लिखें पहली बार ज़िदे आपको इलिए जरूर लिखें और यदि कुछ सुन रहे तो प्रहम से सुनें इफिसेवटी इफिसेवटी इपत्री इसना के धाराना है। उसके साथ में बख्रोपडिक है उन्ने मिल्णा है हम तो हमको इसमें उनके लहू के द्व्वाराक शुटकार सबोंने ने हालेलूया लहू के द्वारा चुटकार मिलता है लहू के द्वारा हमको जीवन मिलता है तो जो पहली बात में आपको बताना चाहता है वो बात ये कि येश्यू के लहू से आपको चुटकार मिला है आप अजाद हो चुके हैं ये आपके अच्छे काम नहीं है संसार के राज्यों से, संसार की बातों से, शेटान और अंगतार की शक्तियों से, बुरी युक्तियों से, हर बातों में आपको प्रभु ने ईश्यू के लहु से छुड़ा लिया है आवेलूया जब शुने आपको छुड़ाया तो आपको प्रभू की लिए चीला है जी नहीं जीला है जी या शाय कि पुस्तव उसका त्राइस पद्धिया उसके पहले पद्धों यह आप पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है मैं नाम लेकर तुमको बुलाया ताकि तुमको मैं छुड़ा लूँ यह मसी को इसलिए बुलाया ताकि वो मुझे क्या कर ले तेरे प्यों पर मेश्व ने जब हमको छुड़ाया रभू ने जब हमको आज़ाद किया तो हम अपने नहीं हैं बर तो हमारा जीवन जो है वो अप्रभूदा हो गया है आधे लूईया पहले हम चुट बोलते थे आज से चुट होना बन करने पहले हम चुगली करते थे आज से चुगली करना बन कर दीजे पहले लोगों के बारे में बुरा भला आप सोचना बन कर दीजे क्योंकि आपके अंदर में कोई और रहता है क्योंकि आपके अंदर में कोई और बढ़ रहा है क्योंकि आपके अंदर में कोई और सांस ने रहा है कोई है जो आपके अंदर में एक नए सौभाओं की बुद्पत्री कर रहा है कोई है जो आपके अंदर में एक नए सुष्टी को तैयार कर रहा है कोई है जो आपके अंदर में उस येश्व मसी की आत्माने आपको नया और नया बना रहा है कि ये चुटारा को शाना जोर्टारा नहीं है परनतो ये चुटारा एक अद्व pirate है जो ना कि आख को आशिशित करेगा असलिए होervार को नहीं है आपके जीवनों में वह आशिशत हो डिका आएगा जिसमें, आख भगतारे नहीं है, जिसमें प्रमों ने आप वुणाया है, हाल्यौया! दूसरी बाद, जदी हम भोनादे बढ़े है, दूसरी बाद, एफीसियो एक अदेस सात्तु तो उपट सकड़े एफीसियो पहला ठेस सात्त नगोण सात्तु तो उपट सकड़े हमको उसमें उसके लहू के बारा चुटकारा, अर्था काई की चमा, सब बोले काई की चमा हम लोग लगती करते थे, हम लोग उना करते थे हम मुराईयों करते थे, हम अनाग्या कारी थे हम रेट की बाते सोचते थे हर एक अपरालों के लिए प्रभुने कीमत चुपाई है हालेलोया हर बातों के लिये उसने कीमट चुपाई है जिसको आप उनकी तिया उस बात को प्रभबु ने कहा मैं उसकी कीमट चुकाउँगा मैं उसकीमट को चुकाउँगा जो तुम्हारे जीवां में जितने बाप और गुना राप्राद आगे थे उन अपरादों के लिए मैं कीमत चुपाँगा और उस कीमत के बदरे मैं तुम को आसादी देना चाहता है इस लिकाह मैं तुमारे बाप को स्मर्ण नहीं करूँगा तुमारे अपरादों को में स्मर्ण नहीं करूँगा तुम्हारी गल्तियों को मिश्म्रे नहीं करूंगा ये शाहिए कि पुस्तर उसका अरतिस अध्या है और उसके सत्रेवे पत को यदि हम निकाल कर पढ़ें तो महाँपा लिखा है उसने हमारे अपरादों को अपने पीट के पीछे में ठेक दिया है और उससे टाबी स्वअरण सबसे बड़ा प्रापी कौन है ओले प्रेंवस्षी ओले प्रेंवस्षी हालिलुया जोसे नहीं तो जोर्स हल्वे हों हल्यू ही अजो जडिय हो बोले हाल्यू हाल्यू कर्वे वियो सोंतर नल्य जडिसे खना में रुपनादों के जिन्मावादा झाला है हमारा इसवर है हमारे इन्तिशाण कर रहा है कि अब समझ नहीं के इसकी वाद कर रहा हूं कि विश्짝 से खunken मी एफ फिलिवुर की बद्ली में लिखा है कि पेट हमारा इसवध है पढ़े ने कादी ओम नरीया जादा पढ़े हैं कि अच्छी बाद प्रभू में पॉइट ना से लेकिन एक इश्वर इधर भी है जी जो भी बहुता है घड़ी के एक बज के बारा बज के कि अच्छी बात है यदि कोशिश करूंगा अभी मेरे साथ में भाई सब्सक्राइब कितना प्रचार करेंगे मैं कि मुझे तब कि नहीं मालू में कितना प्रचार करना है कि पुरी समय जब हमनुख प्रचार करने के लिए गए हुए थे तो आप हमनुख सबेरे 9 बजे से प् हम पहते है कि पंडाल के प्रचार कर रहे थें रात को साथ बज़ के और शाम के वह की आप में गया है तो शाम के बलॉ मिए नकाम साथ को साथ करने के आए कंवल ना भरस एक जंगर के दो घर्सिया करने की अच्छार करने गहां पास्षर गुप्ता के यहां वाश्र गुप्पा कि हम आपके बोले कि हम लोग यहां पर प्रचार करेंगे, आपने बोला है। उन्हें बोला, बाजी साथ आपको जितना देर ले नहीं उतना देर दो। मैं रहां थीक, गड़ी को बन कर दीजे सबसे पहले। क्योंकि सबके लिगा गड़ी की हो जाएगी। वोले प्रचार करना चानू करिया। दस मजे से लेकर तीन मजे तक प्रचार किया। वोले भूगी नहीं लग रहा है। और प्रचार करो। गड़ी को जब हम लोगे आउन करके देखता दोसमें तीन मजे थी। अदिया हैंसा ने करना। और प्रचार के साथ में हम लोग बहुत को सवरे समय चानू करेए। नेवर जोत से बोने बोने आलललुया। जो मित रहन हों बोने आललके। भा जोत सरशार हैं? तीसरी बात जली से हम लोग तीसरी बात देखेंगे। पहरी बात हमने देखा लहू हमको क्या देता है चुपकारा देता है अनलुरिया येश्यू का लहू हमको चुपकारा देता है हरे एक संसारिक और सैतानी और अंदकार की शक्तियों से हमको क्या करती है उसने आसाथ करती है दूसरी बात हमने देखा येश्यू का लहू जो है हमको सारी अप्रादों से भी आज़गिता है आजलों किसे भी पाप क्यों न ओँ हमारे उन पापो से हमको क्या करता है इसकियर थे फोमेख इढूरे में इसके पास में हैं तो थे आमकात है जिसके आज़े आस Ugh तीसरी बात- दीसरी बात हम दो देखेंगे पहले यहांना उसका पहला गाह उसके सा वे रखो हो है पहले होना पहरा गाह सा वे रखो परेडी जैसे वर जोती में है यह जैसी हम भी जोती में चले एक उसरे से आपागिता रखते हैं और उसके पुद्र इश्यमसी का लहू हमें सब बापों से शुद्ध करता है सब बोले मेरे शुद्ध लहू सब बापों से मुझे शुद्ध करता है आज मैं शुद्ध होकर जा रहा हूँ क्योंकि मैं शुद्ध हो चिता हूँ वचन से अंगीकार से इस मेज में समलित होने से मैं शुद्ध होकर जा रहा हूँ जब मैं अपने घर में जाओंगा, जब मैं अपने घर में जाओंगी, मेरा घर आशिशित होगा, मेरा जीवन बदर जाएगा, आलेलूया, मेरे प्रियों आपके जीवन में चाहिए ऐसे भी पाप क्यों नहीं हों, चाहिए आपने भूत काल में क्यों नहीं हों, चाहिए परत कि पूरत करने वाले हों में प्रियों सारे बापों का एक ही बलिदान है और सारे बापों का एक ही उत्तर है वह ये येशु का लभू जो सारे बाफ़्ों से हमको आजसात करता है अलिलूया और ओर आजसाती हमको फ्रीन मुद्व तुमे mandates है ते एक शर्थ कि हम प्रभु के पास तूमे आए और उसे कहा है आध motto, मेरी जीवन का प्रभु तू है अलिलूया प्रभुम्हों को सुनर बनाना चाथ पर हमारी जीमनों से एक नए काम की शरुबात करना चाथ है हालिलूया मेरे प्रभुम्हों इस बात को में को समझ दोड़ा सा समय लगया मैं सुपिना में मेरा ऑफिस था धिलन कॉंपलेक्स में मैं वाटर टिकमेट का यहां का चुटिस गर्टा डिलर्शिप निम्बर था मैं यहां पर काम किया करता था मेरे साथ में 35 लड़के थे और प्रभू के आशिशों के बदब बहुत था मेरे पास में लेकिन एक दिन प्रभू ने मुझसे कहा सब को छोड़ और मेरे साथ में चल़ मैं इको के बाज गती था बाइबिल कॉलेज में ने किया बाइबिल कॉलेज करने के बाद प्रभू को छोड़ कर चला गया संसार का ये पैसा अच्छे अच्छे लुपों को लेडू बने जब मैं भिराई में कदम रखा सेक्टर टू में मेरे बड़े पापा रहते हैं मैं यहीं पर रहने लगा कंपनी ने मुझे एक महने में मुझे 36 दर डिलोशिप दे दिया क्योंकि काम अच्छा होने के कारण उसने मुझे दिया मैंने उस लहू को त्याव रितर आ गया जो इशुने मेरे लिए ला है इनिश्व निए अनियाने में जो प्रभू के सांद्य में समर्पड़ किया था वो समर्पड़ को भूल कर आ गया मेरे प्यवार मी कहती है जो भूँना होता है उसको भो भी Bree जाती है लेकि प्रभू की करोणा मेरे मेरे लुपर दरिय रही उसमें मुझे मारा नहीं, मैं आपको डरा नी रहू हूँ, मेरे साथ में Bible College जाने वालों में 11 लोग थे, किरे लोग, 11 लोगों में 10 लोगों की मौत हो चुकी है, मैं आपको डरा नी रहू हूँ, मैं मंडर चिले का रहने वालों, 15 साल से यहां रस्यवा में आपे हूँ, इस सेवा नी कर रहा है, अभी मेरे साथ मेरे मेरे मावाब रोने लगे, फिरत ने लगे, बुले लगे कि आप क्या होगा, हमारा बेटा मर जाएगा, जितनी भी लड़की मरे थे, सब लड़की के फरवारे आपके बोले लगे, अब प्रीम की बारी है, अब प्रीम की बारी है, अब प्रीम की बारी है, बच्छपन में जब मेरी मेरी जब पैदाई शुरी, 18 गाओं के लोगों ने कहा, यह लड़का पैदा हुआ, और इसके क आप आठागा गौण के लोग बुलने लगें, ये लड़का पहला हुए इस समय मैं बहुत मोटा था, मिचन नहीं बाता था, बहुत अजीब सा दिखाई देता था, उन्हें ने का इस लड़के को बनी चाथा तो, गौण के लोग ने का बनी चड़ाओ इसको, और मैं वहां जाकर मेरी मम्मी रोती थी, मम्मी जब दूद बिलाती थी मुझे, तो मेरी मम्मी को मारा जाता था, बहुँ इसको दूद नथ पिलाओ, मरने दो इसको, मेरी मम्मी बुद्टे का जो गाुद्दा देते हमें and बुड़ड़दय, को जो भौँड़ रिखंद रो करता है उस दूख को मुझे पेरा है जो उससे कहती थी मेरा बेटा जैसार नहीं है और समय निकल आपके मेरी मम्मे गृते पानी में निकलता आदिया गिए बोलिके मेरे बेटे को बच्छा जाना है मुझे उसने खुट निटे के और कहा प्रभू ये बेटा आज से देर लिये है तू इसको एक बात बचा ले बस क्योंकि मेरे पल्लों में वो जबया नहीं है जहां पर में इसको बचा सका है और उसके बाद मुझे सिम्नी मत्रदेश में मुझे लाकर वस्टर रख दिये गया जब मैं च्छों का सब था ये बेवी बड़ी होने से तो उस समय में महाँ चुड़ा था करीब दो से ठाई साथ है मुझे वस्टर पर रखना गया था मैं वहां पर रहने लगा तीरे तीरे प्रभु की यसात में भी बढ़ और मैं गाहँ नहीं Candra ओप अपने खर नहीं जा सक्षता अबरा अपने लोगों के पास नहीं चासे क्रादा फ्रीट मैं एक फॉरेस्टर हूं। प्रभू ने कहा यहां तेरा कोई काम नहीं है। तुने कहा है तेरी मान मुझे तेरे हां तुने सौपाया है। क्या तुम भी इसे उखाई ले आएगा। मैं नौपी छोड़ कर भाग गया बैबिल फॉरज में ट्रेनिंग करने लगा। त्रेनिंग करते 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 वहांसे करने के बाद में जब इस भिलाईए श्रहर में आया। महाँसे जभी हान वो समान जाता था, वो तीन हचार से चार चार में लगाता है, एक दिक का खाने कर लोग शाओ पैस्टे में उड़ने लगा, लेकिं पैस्टे में इस बेटी को में बचा, बचाने के लिग खा दी, इसको मेरी प्रभू ने जब उसके सामने में मैं आतमसमर बढ़ किया, मैं अपर वास से मेरे साथ चिणुने, मेरी गंती किस्टा ज़ाजन वेरे परिवार को माते, और उसके बाद मेरी पत्नी, गटर नमरता पुसारी, तो आप चंदुरा चंदा कर से चली गई हैं किस परस्वास कटेंगें उन्हें कहा जिस खोला कि तुमास्वा करता है पिरे मसीख उसके दर्माजे को खटखटा क्योंकि तेरी पत्नी के आप की जो काली बारी पुद्री या पलड़ चुकी है तेरी पत्नी के पास में दस परसंट बस चंस है ताकि कोई चंस नहीं है मेरे गड़ों के सामने में बैठ कर रोया पश्चता किया वही पश्चता किया और वही लहू को लदा दिया अपनी पत्नी पे और मैंने कहा त्रमो तेरा लहू जीवन देता है तो आज मेरी पत्ली के शरी में जीवन आने पाए मेरी पत्ली बदल जाए आज मैं रातों जैसे जिन्वी ये नहीं जीना चाहता इस बच्ची को मैं कैसे पालना मैं पता कैसे जीन जा मैं सबेरे चार बजे मेरी पत्ली मेरी पत्ली के शरी को गरम करना चाहता बत्री कहा है, मैंने अपनी बत्री में पास में गया, मैंने कहा मेरा बाप जिन्दा है, मेरी ये शिक्रा तहू आज भी जीवन देता है, और उसने भी बत्री को जिन्दा किया, परिसान गोग लाव होता है, वैसा जल्दी छूटता है नहीं में, सुपील में गया, मैं कहा नौकरी नी शुटता, आख आता करें, इतना पैसा आता है, आदा रहे लिए, प्रभु ये कहा पूरा समता, तो दुनिया के लिए नहीं इन मेरी लिए है, मेरी बेटी का जो अभी आरसा भी केन है, मेरी प्यों को इस सही बत्री इस बात गवाही को म मेरी बेटी की तबे खराब और ठीक है नहीं हो रही है, क्या किया जाए को समझ में नहीं आ रहा है, मैं इतना बेचैन हो गया, जिस डॉक्तर को बोलते थी कि पैसा था मेरे बास में, जिस डॉक्तर के बास में जाता था, डॉक्तर बोलते थे हमको समझ में नहीं नहीं आ र जोगों के पास में हम ने चिला लिया, चलो आप हम तांत लेक के पास में जाए. मैं सच बोल रहा हूँ हो, जूट नीं बोल रहा हूँ, मैं भी भटका हो. जब भटका जब जूटा तब कर वो आजी हम ख़रा गिया. मेरे आउपार तो नहीं है कि में आपको सिखाओं प्रोक तहीं जंसे HDR हमने बहुत रौ रहा हु मैं शापित जगने में जा रहा हूँ और मेरी पत्री गोती एग बाहर बस मेरी बेटी के लिए चाएगा मैंने का मार देगा प्रगो हमको क्योंकि मैं बाइबिक पॉलिज के उमें जानता हूँ कि इस बचन में क्या लिक खाया है शापित होगा वो एक्ती जो ऐसी जगों में जाएगा मैंने का मैं नहीं जाना चाहता वाफिश चरू पर पत्री ने कहा पेटी के लिए एक बाद चरू हम लोग अंदर गया है मैं यां पर रोगा था दानत्रिक एपनी आंको को दे तब मुझता है बेटा रोग नद इस अच्छा बिए खाब जाया था मैं की कन्क हो मैं और मैं जो इस लिए रोगा था मेरी बेटी के लिए माइस्ट बता हूं प्रभु के वेजी में मुंसूट ने लो रहा है मैं प्रभु के उस राग की लिए जो में परिवार में पढ़ने आ रहा था उसकी रहे हिरोगा गलत प्लहु को जुमाओं में ने कर लिया था मुर्गी लिखे गया था मैं कादिवादी मुर्गी चपानी के लिवाद तान तरीक अपना मन्त पढ़ना चालू किया तानों को टालने नेहीं बेरी ब्रभु आज भी चाहें कैसी नी परिस्तिती कaux आपने बच्चों ऑपने बच्चों को बचाना जानता है उनको निटालता बाहर ठड़ता है जब मैं इस काम को हमकर रहे कि वह तंत्रिक आज भी जिंदा होगा मैं हैक मैं सोसता हूँ जब मुर्गी के सिर को खाटने के लिए बंदर के उपर में डालने के लिए रखा गया जब उसके सिर को खाटा किया ब्लड निकलना बंदो गया खूनी निकल रहा है तीन से चार बून खून निकला आप जो उनकी जल्किरत की उसमें क्या डापते उसको डाला गया वो आप जली नहीं रहा है बुझ रहा है बार-बार तांतरी पूरा पशीले से लद्धात आने लगा वो बोलने लगा इसके क्या हो रहे है यहां पर वो खबराने लगा बोलता हमें मर जब मुझे नहीं हो रही है रभू मुझे बच्छा ले दे नेरी परीवार को बच्छा ले बस इस से ज़्यादा कोई प्राथ्रा रही यह जोटी सी प्राथ्रा एक पश्चताव की प्राथ्रा उसके लहू को पकारने की प्राथ्रा कि प्रभू आज कुछ यहां पर अद्बूद होने पॉए और उस स्थान में उस परसदा में उस तांत्रिक के धर में वो तांत्रिक होता है जल्ली बाहर निकलो कि कुछ किसी ने कुछ गरवड़ किया है हम बाहर निकलो किया है जो कि जिसके कारण से परिशानी आई है लाइन से सब को इठा दिया और बुलता है तुम्हारा नाम क्या है जैरे का अपने निकलो कि उसने जब लिखना चालुक किया है तो कुंडलियां बनाते हैं कुंडलियां बनाते हैं डेका वर्ट लेकर नाम लेकर उसके कारण से इसके बेटी मरने वाली है और आज ये समझ से इसके बस में आई है मैं क्यों मानूंगा जी मैं तो सितना प्यार करता हो मेरी गरीजे का तुक्रा है वो उसको डर्द होता है मुझे भी दर्द होता है मैं क्यों मानूंगा उसको अज तक पचास सालों से मैंने शक्ति की वासना की है और तु प्रेम मसीड बात को सुन क्योंकि तू महार शक्ती की वासना दरने वाला पेता है मैं तो क्या सोट एने वाली कुक्कि भाव कि दर्द इसमा काम विए प्रेम मेरे शक्ति में काम करेदा रिषा मसीड तरप में आकर आना सकता है क्या तू आकर आएग़ा मैं ऑन hardship की जूट बोलता है मुझे विश्मास नहीं हुआ मैं कि तांत्र की जूट होता है उसके पास में गरंथ रखा हुआ था उसमें लिखा हुआ था 83 नमबर के पॉइंट में लिखा हुआ था मुझे आज भी याद है 83 नमबर के पॉइंट में लिखा हुआ था कब्रों में पड़े ऐसे ही इस तरी पुरुष और बच्चों को तू हांत पकड़ के बाहर निका देगा यह बात मुझे समझ में नहीं आई है ने का ये भूंगी है ये पहत बात करता है मेरे खरवालों ने का हम समझ यह हैं मैंने का इतने दिनों से मैं समझ आ रहा था तब समझ में नहीं है जब इस तरहत्री के ने बॉला तो दिमाग कुल गया अब समझ में आया मेरी पत्नी गोती में तुम्हेरे सामने हाथ जोड़ती हूं तुम सेवा में जाओ, आप कुछ करने की जुरूरत नहीं है, मैं वहां से वापिस आया, सबसे पहले ग्रेंट हे लग गया, वहां आफिस को बंग किया, मैंने अपने पास में जो मेरे पास सारे में बेटा होशी नहीं दरता है जिसका, वाटर टीटमेंट का, आइने शेंच क मैंने का आज से मैं नहीं के बंग करता हूं, मैं नहीं करना और 25 तुमकों को बोला, जिस जिस जगह में जाना है, यदि इस दीर शेंच करना है, तो मेरे से ले सकते, लेकिन आज के बाद हैं इस काम हें, mैं पत्नी के पास, मैं अपनी सास को बोला, आज मेरी बेटी ठीक ह कि मुझे पता चल चुका है कि मेरा प्रभू मेरे अंदर में है वो उस पांत्रिक के मुझसे बोड़ा था सिर्फ मेरे लिए आज वो काम होगा बेपियो जो ची मैं